यवतमाल जिले के दिग्रस शहर के जामा मस्जिद ट्रस्ट में शामिल कुछ पदाधिकारियों पर फर्जी कार्यकारिणी बनाकर मस्जिद से जुड़ी संपत्ति और आर्थिक व्यवहार में करोड़ों की अफरा तफरी करने का आरोप पूर्व नगर सेवक जावेद पहलवान ने एक पत्र परिषद के दौरान लगाया है। वहीं प्रतिपक्ष ने भी इस संदर्भ में सारे आरोपों को झुटलाते हुए जावेद पहलवान पर प्रत्यारोप किया है। आइए देखते हैं दिग्रस संवाददाता जुबेर खान की यह खास रिपोर्ट।
शहर की जामा मस्जिद की संपत्ति, मस्जिद से जुड़े आर्थिक व्यवहार और इन सारे व्यवहार को अंजाम देने वाले ट्रस्टियों पर कथित आरोपों की झड़ी लग चुकी है। दिग्रस नगर पालिका के पूर्व नगर सेवक जावेद पहलवान ने बुधवार की शाम को पत्र परिषद लेकर जामा मस्जिद ट्रस्ट की बॉडी यानी कार्यकारिणी को फर्जी बताकर इस बॉडी में शामिल कथित सचिव और अध्यक्ष पर मस्जिद के खेत का मुरुम और गौन खनिज फर्जी तरीके से करोड़ों में बेचने का सनसनीखेज आरोप किया है।
ट्रस्ट का दिग्रस का इसके अंदर आबा ताहेब हारून जो है सचिव नहीं है इसके अंदर। इन्होंने 2013 का एक लेटर बताया वक्फ बोर्ड का डुप्लीकेट, और उसके अंदर बताया कि मैं सचिव करके, और उसके बाद जैसा उसने फ्रॉड करा, जैसा इसके अंदर उसने मुरम बिका, ये जैसा सर्वे नंबर जैसा उनचालीस जो है दिग्रस का, उसके अंदर से कम से कम उसने नहीं बोले तो तीन हज़ार ट्रिपा मुरम बिका उसने बगैर परवानगी के, और उसको करानामा करके दिया। ये एम एस ये कंपनी है, इसको करानामा करके दिया उसने। कब दिया? पच्चीस तीन को दिया। उसके बाद इसने परमिशन को डाला था सुधाकर राठौड़ की तरफ, नायब तहसीलदार के, इन्होंने परमिशन दी उसको, फेरफार किए इसके अंदर खेत के अंदर ये करे उन्होंने चौबीस आठ को, चौबीस चार को करे इन्होंने फेरफार, और उस बाईस को करे, चौबीस चार दो हज़ार बाईस को करे।
चौबीस चार दो हजार
उसके बाद इनका यानी सात बारह बना इनके वाला, तेरह पाँच को सात बारह बना उसके अंदर। तो उसके पहले जिन्होंने क्या करे मुरम बिक डाली इन्होंने उसके अंदर, उसके अंदर कम से कम नहीं बोले तो एक करोड़ के लगभग मुरम का इन्होंने फ्रॉड करे इसके अंदर जो हो तो।
इन सारे आरोपों के बाद गुरुवार को जामा मस्जिद ट्रस्ट के संबंधित पदाधिकारियों ने पत्र परिषद के जरिए अपने ऊपर लगाए गए तमाम आरोपों को झुटलाते हुए अपनी दलीलें पेश की है।
मोहम्मद पहलवान इंतकाल होने के बाद में मौलाना ने बोले कि भैया पहलवान इंतकाल हो गए, अपने बॉडी में अध्यक्ष है ही नहीं, इसलिए तुम नई बॉडी बनाओ। तो मौलाना ने जो मस्जिद में है खड़े रह के जो बॉडी बनाने का लोगों के नाम लिए, वो नाम हमने लिखे और उसकी बॉडी बनाए और 2013 में वो वक्फ बोर्ड में हमने दाखिल करे।
उस टाइम मौलाना कौन थे?
मौलाना बशीरुद्दीन, हाँ, मौलाना हाजी सैयद बशीरुद्दीन।
उनका नाम बोलो नाम।
वो थे, उन्होंने ये लोगों के नाम चुने थे और वो टाइम में उनके बोलने के हिसाब से हमने बॉडी बनाए और उसमें भेजे। और उसमें जब ठहराव लिए, उसमें रफीक पहलवान की भी सही है, आपको सब रिकॉर्ड दे देते और सबके सहमति से बनाए बॉडी।
पूर्व नगर सेवक जावेद पहलवान के मुताबिक मस्जिद के खेत के मुरुम और गौन खनिज को बेचकर करोड़ों का फर्जीवाड़ा किया गया है, जिसकी शिकायत उन्होंने जिलाधिकारी, उपविभागीय अधिकारी, पुलिस अधीक्षक सहित वक्फ बोर्ड से करते हुए इस मामले में पुख्ता जांच की मांग की है।
जामा मस्जिद का अध्यक्ष में सचिव नहीं, प्रकरण चालू है। अभी उसके अंदर दो तारीख गई हुई, दो गई तारीख गई उसके अंदर होने वाली है और अभी और इसके अंदर तारीख मिली वाली, इसके अंदर छब्बीस दो तारीख और इसके अंदर छब्बीस तारीख मिली वाली है अभी आने वाली जो छब्बीस तारीख है। तो आज तक कोई इसमें अध्यक्ष नहीं है। आज दो हज़ार तेरह के बाद से उनका जो डाले थे उन्होंने चेंज रिपोर्ट आज तक प्रिंटिंग में हो।
प्रकरण कहाँ पे दाखिल है?
ये वहाँ पे जब वक्फ बोर्ड में चालू है करके, औरंगाबाद वक्फ बोर्ड में प्रकरण चालू है इनके वाला जो तो ये तुंडीज बोलते हैं, ये झूठे सया मारते चेकों के ऊपर, वो अफजल भी फ्रॉड करता है इसके अंदर, झूठे सया मारता अध्यक्ष के सिक्के मारता है इसके अंदर जैसा, वो हारून आबाद है अभी इसके अंदर सचिव नहीं है, उसने फ्रॉड करा इसके अंदर जो तो मुरम बिक डाला उसके सही से खुद के। यस और खाते भी जैसा दो थे, एक जुम्मा मस्जिद के नाम से, एक जामा मस्जिद के नाम से था, एक था पुसद अर्बन बैंक में था और एक स्टेट बैंक में। तो पुसद अर्बन बैंक का खाता बंद होगा अभी छः सात महीने पहले बंद कर दी उन्होंने। अभी इसमें स्टेट बैंक के अंदर खाता है, किसको भी चेक देते हैं उठा के इसमें सया मार के देते ये, ये उसके डॉक्यूमेंट्स उसके वाले।
इन आरोपों को सिरे से खारिज करते हुए संबंधित पदाधिकारियों ने मस्जिद के खेत से होकर गुजर रहे रेलवे ट्रैक और मुरुम अथवा गौन खनिज के विषय में मस्जिद के बैंक अकाउंट के आर्थिक व्यवहार का ब्यौरा पेश करते हुए उन पर लगे आरोपों को बेबुनियाद करार दिया है।
ये जो बोला जा रहा है कि करोड़ों रुपए मुरुम के खाली है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये जो रेलवे वाले हमारे पास छह महीने से घूम रहे थे, वो बोले पचास हजार रुपये एकड़ से दो, साठ हजार से दो, उन्होंने बाजू के जमीना लिए, अभी हमारे पास रिकॉर्ड भी है, लाख रुपए से दो, अस्सी से दो, हम पाँच लाख रुपए पे थे कि हमको पाँच लाख रुपए एकड़ मुरुम का होना और हमारी जमीन जो तुम मुरुम ले जाएंगे उसमें तीन फुट काली और डेवलप करके बावड़ी वगैरह बावड़िया चार पांच बना के दो। तो आखिरी हमारा ऐसा फाइनल हुआ कि दो लाख रुपए एकड़ से पहले पाँच एकड़ दो और उसके दस लाख रुपए उन्होंने बैंक में भी डाल दिए हमारे पास, उसका रिकॉर्ड है, ये बैंक की पासबुक है स्टेट बैंक की, इसमें दस लाख रुपए उनके अकाउंट से डायरेक्ट आए हुए हैं हमारे पास, ये प्रूफ है। उसके बाद में हमारे मस्जिद के खेत के पीछे जो है वह साठ हजार, सत्तर हजार, पचास हजार, अस्सी हजार से उन्होंने जो मुरुम लिए थे उसके प्रूफ है हमारे पास। और उसके लिए रास्ता करे उन्होंने हमारे मस्जिद के खेत में से, मस्जिद खेत में से मुरुम नहीं लेके गए, रास्ता करे और मुरुम पीछे से लाए उन्होंने। और उन्होंने अभी मुरुम ले जाने के पहले हमने हमारे अकाउंट में पाँच एकड़ के दस लाख अस्सी हजार रुपये उनके पास से लिए और वो बैंक के अकाउंट में मस्जिद के जमा है।
कुल मिलाकर देखा जाए तो जामा मस्जिद से जुड़े आर्थिक व्यवहार में धांधली, भ्रष्टाचार और अपहार एक गंभीर बात है, क्योंकि जामा मस्जिद दिग्रस शहर के मुस्लिम समाज के लिए न सिर्फ आस्था का विषय है, बल्कि शहर के आम और ख़ास मुसलमानों के जज्बात भी जामा मस्जिद से जुड़े हुए हैं। ऐसे में कोई भी शख्स अगर अपने राजनीतिक स्वार्थ या अपने आर्थिक लाभ के लिए जामा मस्जिद की संपत्ति के साथ ही लोगों के जज्बातों का फायदा उठाने की हरकत करता है तो इस मामले में कानून के दायरे में पुख्ता जांच कर संबंधितों की जवाबदेही तय करना समय की मांग है। BCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।